Hello students, welcome to our YouTube channel Kamran the educator. आज की इस वीडियो में आपको INTERMEDIATE TOSS का इंग्लिश का पेपर बताएंगे। अ, कितने मार्क्स में, 100 मार्क्स में आता है पेपर और कैसा कैसा जो है इसका पैटर्न होता है, अ, सेक्शन 1 में क्या होता है, सेक्शन 2 में क्या होता है, वो भी आपको पूरी डिटेल्स बताएंगे। ये, ये जो है स्टडी मटेरियल है टॉस की। टॉस की टेक्स्ट बुक नहीं होती है, टॉस की, टॉस की रीडर नहीं होती है। Telangana open school society, uh, group A, code number जो है सब्जेक्ट का 302 है INTERMEDIATE ENGLISH के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पेपर पैटर्न देख लीजिए, जिसको भी INTERMEDIATE का पेपर पैटर्न नहीं मालूम है तो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल में हो जाएगा ये। अ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, syllabus दिया गया है, इंग्लिश का syllabus आप यहाँ पे देख सकते हैं। अ, फ-, my first step से, अ, 1 से लेके जो है टोटल, अ, अ, देखिए 31 तक दिया गया है। 31 लेसन है यहाँ पे पूरे syllabus में इंग्लिश के। अब यहाँ पे आपको मॉडल पेपर बता देता हूँ, इंग्लिश का मॉडल पेपर देख लीजिए। TOSS intermediate model paper 2019 का दिया गया है, subject English, code number 302। Maximum marks जो है 100 मार्क्स है, 3 घंटे का टाइम है आपको पेपर लिखने का। और यहाँ पे जो है पेपर पैटर्न की पूरी डिटेल्स दी गई है। This paper has been divided into 4 sections, first to 4। Uh, section 1 carry 25 marks, section 1 जो है 25 मार्क्स का होता है। Uh, प्रोस और पोएट्री से आते हैं, यानी आपको जो है लेसन्स पढ़ना पड़ेगा क्योंकि पो-, पोएम्स और लेसन से ये जो है फर्स्ट सेक्शन आएगा। सेकेंड सेक्शन जो है 20 मार्क्स का है और वो क्वेश्चंस जो है स्टडी स्किल से आएंगे। सेक्शन थर्ड जो है 35 मार्क्स का रहेगा और वो ग्रामर रहेगा पूरा। और सेक्शन फोर्थ जो है 20 मार्क्स का रहेगा और वो कम्युनिकेशन स्किल से क्वेश्चंस आएंगे। तो टोटल 100 मार्क्स का पेपर है। अ, सेक्शन 1 में यहाँ पे आप देख सकते हैं 4 मार्क्स में दिया गया है, अ, read the following passage and answer the question that follow. यहाँ पे आपको पैसेज दिया जाएगा इंग्लिश में और यहाँ पे आपको जो है क्वेश्चंस दिया जा रहा है। देखिए इसके आंसर्स आपको लिखना है आंसर शीट में, ठीक है। ये आंसर्स आपको लिखना है ए बी सी डी, आपको पैसेज में से ही मिल जाएंगे आंसर्स, परेशान नहीं होना है। ये 4 मार्क्स की बीट हो गई सेक्शन 1 में ए बीट। सेक्शन बी में जो है, अ, सेक्शन ए में B bit, sorry section A में, अ, बी बीट जो है read the following passage and answer the question given, ये भी 4 मार्क्स में वही फर्स्ट वाली बीट है। अ, डिफरेंट डिफरेंट पैसेजेस आएंगे आपको। यहाँ पे पैसेज दिया गया है, यहाँ पे 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं ए बी सी डी, इसके आंसर्स आपको जो है आंसर शीट में लिखना है, ठीक है। ये दो बीट, अ, दो बीट हो गए हैं सेक्शन 1 के। नेक्स्ट जो है सेकेंड वन यानी कि ये फर्स्ट वन था, सेक्शन ए में फर्स्ट वन में ए था और बी था। अभी यहाँ पे जो है सेकेंड बिट में जो है answer any 4 of the following questions 8 marks में दिया गया है। 4 क्वेश्चंस लिखना है आपको, दो two four five six seven eight, four to ज़ा एट, फोर क्वेश्चंस लिखना है, ईच क्वेश्चंस कैरीज 2 मार्क्स, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं। अ, यहाँ पे बैक साइड भी आप देख सकते हैं, अ, एच तक दिए गए टोटल क्वेश्चंस, यानी कि 1 2 3 4 8 क्वेश्चंस दिए गए हैं। 8 क्वेश्चंस में से आपको सिर्फ 4 क्वेश्चंस ही अटेम्प्ट करना है, ठीक है। सेकंड बिट ये हो गई। थर्ड बिट में देखिए answer any one of the following questions, अ, एक लिखना है आपको, 4 मार्क्स में लिखना है ये भी। Who is more intelligent, Gerard और द इंटरव्यूअर, why do you से। तो ये आप परेशान नहीं होना है, क्वेश्चंस कहाँ से है, ये आपके इंग्लिश के syllabus में से ही, प्रोस और पोएट्री में से ही दिए गए हैं। तो ये भी 4 मार्क्स का है आपको। नेक्स्ट सेक्शन 1 में फोर्थ बिट में देख लीजिए, read the following lines from the poem the road not taken and answer the questions given under it. 5 marks में पोएम दी गई है यहाँ पे पूरी, और आपको यहाँ पे देखिए, अ, 1 2 3 4 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चंस दिए गए हैं। 5 क्वेश्चंस आपको लिखना है आंसर शीट में। Who is I in this poem, अगर आप पोएम अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे रीडर में तभी आप लेसन अगर पढ़ लेंगे, तभी पोएम अगर आप पढ़ लेंगे अब पोएट्री का, तभी आपको जो है ये अटेम्प्ट कर सकते हैं, तभी आप ये कर सकते हैं। 5 मार्क्स में है। ये सेक्शन 1 कंप्लीट हो गई है। सेक्शन सेकंड में आ जाइए, फिफ्थ में read the following passage and answer the questions follows. 8 marks में दिया गया है, एक पैसेज दिया गया है, 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको आंसर लिखना है आंसर शीट में। ये आंसर्स आपको पैसेज में से ही टाइप ढूंढ के लिखना है, ठीक है, सर्च करके लिखना है। नेक्स्ट जो है सेक्शन सेकंड का सिक्स्थ बिट देख लीजिए, read the following passage and answer the question that follows. ये भी 8 मार्क्स में दिए गए हैं। अ, दो, अ, फिफ्थ और सिक्स्थ जो है दो भी पैसेज है, आपको पैसेज में से ही आंसर्स लिखना होगा। यहाँ पे देखिए 4 क्वेश्चंस दिए गए हैं, आपको पैसेज में से ही लिखना है, राइट। नेक्स्ट सेक्शन सेकंड का जो है सेवेंथ बिट देख लीजिए, read the passage given below then fill fill in the table with the required information. आपको यहाँ पे पैसेज दिया गया है, जहाँ पे भी कुछ भी गलत है और जहाँ पे भी इंफॉर्मेशन और ज़्यादा लिखना है आपको यहाँ पे उसको पूरा करना है। Then fill the table with the required information. आपको यहाँ पे ये पढ़ के जो है एक टेबल बनाना है, 4 मार्क्स में करना है आपको। सेक्शन सेकंड कंप्लीट हो गया है। सेक्शन थर्ड जो है पूरा ग्रामर आपको बोला था मैं ऑलरेडी। सो सेक्शन सेकंड में 4 मार्क्स में फर्स्ट बिट जो है एट्थ में ए बिट दी गई है, fill in the blanks in the following sentences.
with the appropriate form of the verb given in the bracket. Yesterday we went to the cinema, there were hundred of people there. I decided to see that film. I decided to seen that film. आपको इस, इसको वर्ड को सही लिखना है, यहाँ पे वर्ब में लिखना है। I decided to seen that film, I decided to go that film at any cost. One man sell the ticket, नहीं सेल नहीं आना, ठीक है, सेल की बजाय क्या होना, one man sell the ticket, ठीक है, तो इसको आपको वर्ब में कन्वर्ट करना है। अब बी बिट देख लीजिए, complete the following sentences with the correct positive form of the verb given. ये 3 मार्क्स का है, ए वाला सेक्शन थर्ड में ए वाला 4 मार्क्स, बी वाला 3 मार्क्स, सी वाला देखिए, combine the following pairs of sentences using the connective given against each pair. यहाँ पे आपको जो है, अ, ब्रैकेट में दिया गया है, देखिए उससे अन-, आपको अलग लिखना है, 4 मार्क्स में दिया गया है। Ravi pass the examination, he work hard. Ravi pass the examination because he worked hard, ठीक है, तो आपको ऐसा करना है। सी वाला 4 मार्क्स में है। डी बीट देख लीजिए, read what Gopi and Ali say to each other, report what each said to the other, 4 marks में लिखना है। Gopi, how does your new English lecture teach? Ali, she teach well. Gopi asked Ali, Ali told Gopi. ये आपको अपने ओन से बनाना है, इसमें से ही देख के, तो आपको 4 मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट ई बिट देख लीजिए, the underlined words phrases in the following sentence contain some errors in them, correct them and rewrite the sentence. आपको यहाँ पे एक सेंटेंस दिया गया है, जैसे कि Lata is loving her net dog very much, यहाँ पे एरर है, Lata love her net dog very much, ये आपको करेक्ट करके लिखना है, ठीक है। जो भी अंडरलाइन वर्ड है उसी को आपको करेक्ट करना है, ये एरर है, इसी को करेक्ट करना है। कैसा करेक्ट करेंगे? Lalita loves her net dog very much, she loves to look at the moon at night, she loves to looked at the moon at night, ठीक है। एरर दिया गया है अंडरलाइन वर्ड्स को, उसको आपको सही लिखना है। नेक्स्ट नाइन्थ बिट देख लीजिए, read the following passage and make notes in points, suggest a suitable title to the passage. तो आपको रीड करना है पैसेज, फिर इसमें इसी में से जो है आपको नोट्स बनाना है, ओन से आपको नोट्स बनाना है, यही पैसेज में 4 मार्क्स मिल जाएंगे आपको। देखिए यहाँ तक दिया गया है पैसेज, बहुत बड़ा पैसेज है, इसी में से आपको नोट्स बनाना है, ठीक है। नेक्स्ट टेंथ बिट देख लीजिए, read the clues, understand the story, write the story not less than 60 words. आपको कुछ क्लूज दिए गए हैं यहाँ पे, एक स्टोरी बनाना है, आप एक स्टोरी दी गई है उसको समझना है और इसी से जो है आपको एक 60 वर्ड्स की बनाना है। 5 मार्क्स में दिया गया है, lion, ship, sleep, forest, mouse, come, jump, इसी के वर्ड्स से आपको जो है एक स्टोरी क्रिएट करना है। 5 मार्क्स में कर सकते हैं आप, इसी से रिलेटेड बनाना है, lion sleep at the forest, ऐसा, mouse come and jump, lion's back, इसी से रिलेटेड आपको 60 वर्ड्स में एक स्टोरी तैयार करना है, 5 मार्क्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट एलेवेंथ बिट देख लीजिए सेक्शन थर्ड में, read the letter given below, write a reply approximately, 5 marks में दिया गया है। एक लेटर यहाँ पे ऑलरेडी आपको दिया गया है, देखिए।
ये लेटर आपको रीड करना है, फिर इसी से एक, एक रिप्लाई आपको बनाना है। यहाँ पे देखिए पूरा लेटर ख़त्म हो गया है। अब यहाँ पे ये लेट, ये लेटर आपको रिप्लाई इसी का बनाना है, इसी से related. Write a letter to the sub inspector of police of your area about the theft, theft मतलब चोर, of your bicycle at the temple yesterday. आपको सब इंस्पेक्टर, आपके एरिया के सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस को लेटर लिखना है आपके एरिया के, क्योंकि आप जब टेम्पल को गए थे तो आपकी बाईसाइकिल चोरी हो गई थी, कोई चोर आके लेके चले गया था। Give the details of the bicycle, bicycle की डिटेल्स लिखना है आपको। आप अगर ये लेटर लिख देंगे तो आपको 5 मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। ये हो गया 5 मार्क्स। नेक्स्ट सेक्शन थर्ड में ट्वेल्थ बिट देख लीजिए। Read the conversation and write, write the message accordingly. Conversation मतलब डायलॉग राइटिंग को बोलते हैं, एक दूसरे से बात करना, दो, दो पर्सन्स एक दूसरे से बात करने को कन्वर्जेशन बोलते हैं, ठीक है। इसको डायलॉग राइटिंग भी बोलते हैं। बहुत जने कंफ्यूज हो जाते हैं, कन्वर्जेशन मतलब डायलॉग राइटिंग होता है। Read the conversation and write the message accordingly. Conversation आपको पढ़ लेना है, फिर आपको एक मैसेज लिखना है। 4 मार्क्स में दिया गया है। यहाँ पे 2 जनों का कन्वर्जेशन है, एक ऑपरेटर का, एक कॉलर का, ठीक है। तो ये देख लीजिए यहाँ पे, और यहाँ पे देखिए आपको मैसेज लिखना है। यहाँ पे देखिए फ्रॉम, फ़ोन नंबर, मैसेज क्या दिया, मैसेज टेकन बाई, वो, वो आपको कन्वर्जेशन पढ़ के अपना ओन से जो है यहाँ पे एक मैसेज बनाना है। नेक्स्ट थर्टीन बिट देख लीजिए सेक्शन थर्ड में, write a suitable response to the following questions. It the inquiry office of the Salar Jung Museum, it the inquiry office of the Salar Jung Museum. तो आपको यहाँ पे क्या करना है, the inquiry office of the Salar Jung Museum, it it the, the inquiry office of the Salar Jung Museum, ये आपको करेक्ट करना है। राइट ए सूटेबल रेस्पॉन्स देना है आपको। Please tell me the time we can visit the museum, तो यहाँ पे आपको टाइम लिखना है, बहुत ईजी है, ये आपको करना है। नेक्स्ट देखिए फोर्टीन्थ बिट देख लीजिए, फोर्टीन्थ में, में देख लीजिए, write an email message to your father telling him about your illness. आपको फादर को एक मैसेज लिखना है आपकी बीमारी की वजह के बारे में, ठीक है, आप बीमार क्यों हैं उसका आपको एक लेटर लिखना है। सेक्शन फोर्थ के है ये, ठीक है, सेक्शन 4 यहाँ से शुरू हो गया है। तो सेक्शन 4 में फिफ्टींथ बिट देख लीजिए, read the following advertisement that appear in newspaper on 27। एक एडवर्टाइजमेंट जो है न्यूज़पेपर में अपीयर हुई है उसके बारे में आपको रीड करना है। नेक्स्ट सिक्सटींथ बिट देख लीजिए, you are the inspector of school in a mandal, you have been asked to conduct a survey in a village called Ramapuram on the possibility of opening primary school there. Write a report to the district education officer of your district with a recommendation to open a primary school there. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ हिंट्स दिए गए हैं, ऐसा फॉर्मेट में आपको बना के लिखना है, ठीक है। तो ब-, ये बहुत ईजी है, 5 मार्क्स में आपको आ जाएंगे, तो परेशान नहीं होना है, काफ़ी ईजी है। अ, सेक्शन फोर्थ जो है कितने मार्क्स का है हम वो यहाँ पे देख लेंगे। सेक्शन फोर ट्वेंटी मार्क्स का दिया गया है, तो ट्वेंटी मार्क्स मतलब यहाँ पे देखिए फोर मार्क्स हो गए। यहाँ पे फोर मार्क्स बोले तो ये फोर मार्क्स, ये फोर मार्क्स ट्वेल्व, ये टू मार्क्स, ये फोर मार्क्स, ये फोर मार्क्स और फाइव मार्क्स, ये फाइव मार्क्स, ठीक है। तो टोटल फोर सेक्शन फोर्थ जो है ट्वेंटी मार्क्स का दिया गया है, बहुत ईजी है। और यहाँ पे पीछे आंसर्स भी दिए गए हैं पैसेज के, परेशान नहीं होना है। जिसको भी आंसर्स चाहिए अभी जो बताया हूँ वो यहाँ से आंसर्स नोट डाउन कर सकते हैं। देखिए आंसर्स भी दी गई है, अगर आपके स्टडी, आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है तो आप मेरे पास से यहाँ पे आंसर्स देख लीजिए। मैं यहाँ पे आपकी वीडियो में बता दे रहा हूँ, यहाँ पे वीडियो में आप देख लीजिए, पूरे आंसर्स आपको यहीं पे मिल जाएंगे। तो पूरे आंसर्स भी बता देता हूँ मैं आपको, अगर आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है तो। देखिए तो सेक्शन वन के मैं आपको पूरे बता रहा हूँ आंसर्स, जिसको भी लिखना है वो लिख ले सकते हैं। यहाँ पे आंसर्स के साथ मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ। सेक्शन थर्ड शुरू हो गया है, देखिए फिफ्थ बिट के आंसर्स भी है यहाँ पे, पैसेज के आंसर्स। नेक्स्ट, जिसको भी लिखना है वो यहाँ से लिख ले सकते हैं आंसर्स। अगर आपको लिखना है बुक में या आपके पास स्टडी मटेरियल नहीं है कोई बात नहीं, आप पेपर पैटर्न देख लीजिए और ऐसा आपको हिंट मिल जाएगा और आप जो है काफ़ी प्रिपेयर कर सकते हैं यहाँ से भी। नाइन्थ बिट देख लीजिए। नेक्स्ट, सिक्सटीन्थ बिट देख लीजिए, tenth bit, sorry tenth bit है, एलेवेंथ बिट देख लीजिए। नेक्स्ट, सेक्शन थर्ड की लास्ट बिट है ये।
Next section fourth conversation आप देख लीजिए, read the conversation and write the message accordingly. Conversation आपको दे दिया गया है, मैसेज देखिए कैसा लिखना है, यहाँ पे आंसर है तो यहाँ पे सिर्फ इतना ही लिखना है आपको। देखिए कैसा लिखा गया है। नेक्स्ट थर्टीन बिट भी देख लीजिए। नेक्स्ट पेज नंबर यहाँ पे देख लीजिए, क्वेश्चंस पूरे दिए गए हैं, आंसर्स दिए गए इसके। ठीक है, तो वो मॉडल पेपर आपको बता दिया हूँ, सेम मॉडल पेपर से दूसरे भी, तो आपको काफ़ी मदद मिल जाएगी अगर आप ये प्रैक्टिस कर लेंगे। अगर आपके पास ये स्टडी मटेरियल रहती है इंग्लिश की तो आपको जो है काफ़ी मदद मिल जाएगी। अ, 2019 का मैं मॉडल पेपर बता दिया था इंग्लिश का, 18 का भी यहाँ पे इस पर अवेलेबल है। तो ये, अ, आपको पेपर पैटर्न तो समझ में आ गया होगा इंटरमीडिएट इंग्लिश का, अ, कोड नंबर 302 सब्जेक्ट का, परेशान नहीं होना है। कुछ भी अगर आपको इंग्लिश में डाउट है और कुछ चाहिए तो नीचे कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को ज़रूर शेयर करें। जय हिंद।